Hello viewers, कैसे हैं आप सब। तो देखिए, त्योहारों के सीज़न में आज एक और मिठाई मैं आपके लिए लेकर आई हूँ और आपको देखते ही समझ में आ गया होगा कि ये मिल्क केक है। और मैंने ये मावे से नहीं बनाया है, मैंने जो घी बनाते हैं ना, तो घी का जो मावा हम निकालते हैं, मतलब जो घी की छानस होती है, उससे मैंने ये मिल्क केक बनाया है। और आप देखो कितना दानेदार और कितना अच्छा बना है ये मिल्क केक। और खाने में बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा था कि हमने घी की छानस से बनाया है, बिल्कुल मावे का ही लग रहा था। तो इसके लिए मैंने ये एक लीटर दूध लिया है, जो कि बॉयल होने के लिए रख दिया है मैंने गैस पर। और ये जब इसमें बॉयल आ गया तो मैंने इसको बस एक बार चला दिया हल्का सा, दो मिनट के लिए ऐसे ही उबाल लिया इसको। और उसके बाद जो आ, हमारे पास ये आ, खोया है, मावा है हमारा घी वाला निकला हुआ, इसको मैंने ग्रेट कर लिया। तो पतली वाली साइड से ग्रेट करा है मैंने इसको। और ये देखिए कितना अच्छा है हमारा ये घी का निकला हुआ, लग ही नहीं रहा ना देखने में। आप बताइए, आपको लग रहा है क्या ये? आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे। तो इसको मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और जब इसका बारीक हो गया पाउडर इसका, तो इसको मैंने दूध में मिक्स कर दिया। तो हमें दूध में ना ग्रेजुअली मिक्स करना है सब कुछ, बहुत धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा डालना है, एक साथ हम सारा नहीं डालेंगे दूध में, जिससे कि एकदम से दूध अगर गाढ़ा हो गया तो मुश्किल हो जाएगी, जलने का डर रहेगा। तो थोड़ा थोड़ा करके हम डालते जाएंगे और इसको चलाते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे, क्योंकि इसको डालने के बाद दूध हमारा एकदम गाढ़ा हो जाएगा इससे। और अगर आपके पास ये घी की छानस नहीं है तो सेम प्रोसेस है, आप मार्केट से मावा ले लें और उसको भी इसी तरीके से कद्दूकस करके दूध में डालना होता है हमें और चलाना होता है जब तक कि वो गाढ़ेपन पे ना आ जाए। तो देखिए इससे दाना भी आ गया हमारे दूध में और दूध गाढ़ा भी हो गया है काफ़ी हद तक। और अब मैंने इसमें चीनी डाली थी, एक कटोरी चीनी डाल के, और उसको भी चला दिया है अच्छे से। और साथ में मैंने डाला है ये दो चम्मच भर के देसी घी और एक चम्मच डाला है मैंने इलायची पाउडर। और इन सबको अब थोड़ी देर हमें मिक्स करते रहना है और इसको छोड़ना नहीं है, अब ये लगातार चलाना है हमें, जिससे कि ये लगे ना नीचे से। और जब ये गाढ़ेपन पे आने लगेगा ना, तब इसको ऊपर से बीच बीच में ढकना पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर से काफ़ी छींटें आती हैं तो उससे जलने का डर रहता है। तो इसको ढक ढक के पकाएंगे तो ये अच्छे से पक भी जाएगा और छींटें भी नहीं आएंगी हमारे ऊपर। तो जब वो पक चुका था तो मैंने एक कंटेनर लिया था और उसमें मैंने घी लगा लिया चारों साइड में, और अपना ये पका हुआ मावा जो था इसमें मैंने इसको पलट दिया और अच्छे से इसको लेवल में कर दूंगी दबा दबा के, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए।
अब जो मिल्क केक का एक मेन प्रोसेस है, आप मावे से बनाएं तो भी उसमें हमें इस प्रोसेस का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। तो जब हम इसको एक कंटेनर में सेट कर देंगे ना, उसके बाद हमें इसे ऐसी जगह रखना है जहाँ इस पर हवा ना लगे, क्योंकि जो इसके अंदर कलर्स चाहिए होते हैं, जो डार्कनेस चाहिए होती है, वो हमें उसी से मिलती है। तो अभी इस कंटेनर को मैं एक कैसरोल में रख दूँगी बंद करके, और कैसरोल में रखने के बाद मैं ऊपर से लगा रही हूँ ढक्कन, और इसको भी मैं ऊपर से मोटी मोटी तौलियों से कवर कर दूँगी, जिससे कि बिल्कुल भी इसमें एयर जाने के चांस ना रहें। और आप किसी चादर से भी कर सकते हैं, मतलब कहने का मतलब ये है कि कोई भी मोटा कपड़ा हमें इस पे लगाना है, जिससे कि इसको पूरी गर्माई मिलती रहे। और देखिए नेक्स्ट डे मैंने अब इसको मैं खोल के देख रही हूँ, क्योंकि ये पूरी रात ऐसी रखा रहा था इसी के अंदर, कैसरोल के अंदर। और अब इसको खोल के देखेंगे कि इसकी क्या कंडीशन है। वाओ, कितना अच्छा सा कलर लग रहा है ना, शेड भी आ गया, बीच में डार्क है, साइडों से थोड़ा लाइट कलर है। और बस ये रीज़न होता है इसको रात को कवर करके रखने का। दिन में भी रखेंगे तो कम से कम दस बारह घंटे के लिए रखना पड़ेगा इसको। अब इसके थोड़े से किनारे छुटा लूँगी चाकू से, और फिर मैं इसको पलट के और कट करके सर्व करके आपको दिखाऊंगी। तो आराम से बस किनारे पहले छुटाने होंगे, चूँकि हमने इसमें घी लगा रखा है तो ये आराम से निकल जाएगा इसमें से। और मैं इसको पलट के दो तीन बार टैप टैप कर दूंगी इसके ऊपर हाथ से, और ये इजीली इसमें से निकल जाएगा। और ये देखिए हमारा मिल्क केक रेडी हो गया, और वो भी घी से निकले हुए छानस के साथ। और बहुत ही यमी लग रहा है देखने में, और सबसे बड़ी बात यह कि देखने में बहुत सुंदर भी लग रहा है केक ये। तो चलिए अब इसको काट लेते हैं और काट के इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। और बहुत अच्छे से सेट हो गया है, जम गया है। चूँकि ये घी से बना है तो थोड़ा सा हम इसे काटेंगे तो थोड़ा सा इधर उधर से पीसेस निकलेंगे इसके। अगर आप खोए का बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, बिल्कुल चिकनाई से जम जाएगा बहुत अच्छी तरीके से। ये देखिए ये बिल्कुल अच्छा कट गया है केक हमारा, मिल्क केक हमारा। और कलर भी आप देख सकते हो कि बीच में से डार्क है और साइडों से लाइट है, जैसा कि हमें चाहिए मिल्क केक का कलर। तो अब मैंने इसको काट के और मैं इसको प्लेट पे लगा दूँगी। और जैसा कि मैंने आपको शुरू में भी दिखाया था, तो आप बताइए आपको मेरा बनाया हुआ ये मिल्क केक कैसा लगा। और अगर दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो आप मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप वो भी पूछ लिया करें, या कोई नई रेसिपी चाहिए आपको तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। मैं कोशिश पूरी करूँगी कि मैं आपको आपकी पूछी गई रेसिपी बताऊं किस तरीके से बनेगी, क्योंकि मैं बहुत सिंपल वे में बनाती हूँ घरेलू तरीके से, तो I hope आप लोग समझ जाते होंगे इजीली। और ये मैंने कुछ पिस्ता काट के भी इस पर सजा दिया है, क्योंकि मुझे पिस्ता बहुत अच्छा लगता है मिठाइयों पे लगा हुआ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा मेरी वीडियोस को, और ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहिएगा। तो thank you everyone for visit my channel. अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।